Hello friends, very very good afternoon. कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे सामान्य ज्ञान का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 क्वेश्चंस हम लोग इस प्रैक्टिस सेट में सॉल्व करेंगे। आज की इस प्रैक्टिस सेट में जितने मैं क्वेश्चंस लिया हूँ सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिया हूँ जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। फ्रेंड्स, ये प्रैक्टिस सेट का एक तीसवा वीडियो है। अगर आप लोग पिछली प्रैक्टिस सेट की वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं सारी प्रैक्टिस की वीडियो। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को यूपी B.Ed Entrance exam का प्रीवियस ईयर पेपर्स देखना है तो भी आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। वहाँ पे मैं 2016 से लेके 2020 तक के पेपर्स डाल दिया हूँ, तो वहाँ से आप लोग जाके प्रीवियस ईयर पेपर्स को भी देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को इन पेपर्स की पीडीएफ चाहिए, जैसे प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेट की पीडीएफ चाहिए, तो आप लोगों को टेलीग्राम पे मिलेगी। टेलीग्राम पे ज्वाइन कैसे होना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मेरे टेलीग्राम चैनल की लिंक है, आप लोग उस लिंक के माध्यम से हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पे आपको एक साथ हर एक पेपर्स की पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए फटाफट हम लोग इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करते हैं। पूरे 50 क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे और लास्ट में आपका 50 में से जितना भी स्कोर जाए, यानी कि जितने भी क्वेश्चंस करेक्ट हों, तो आप लोग नाम और स्कोर जरूर बताया करें, ठीक है। और हर क्वेश्चंस का जवाब आप लोग जरूर बताया करें। तो अगर आपको 2021 में बीएड करना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन रखिए। हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलता रहेगा। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। पहला क्वेश्चन ये है, नव मल्थुसियन सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? नव मल्थुसियन सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये जो संबंधित है फ्रेंड्स, संसाधन की कमी से संबंधित है नव मल्थुसियन सिद्धांत। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित का मिलान कीजिए, ठीक है ना, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। यहाँ पे प्राथमिक, द्वितीय, तृतीय, यहाँ पे आपको ले जाना है कहाँ कहाँ क्या जाएगा। तो फटाफट मैच करके, ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक भी सकते हैं। तो देखिए, प्राथमिक का जो संबंध है वो मधुमक्खी पालन से संबंधित है और द्वितीय, द्वितीय का है जूते कारखाना से, तृतीय का सलाहकारी संस्था से, यानी कि ऑप्शन ए मैच कर रहा है इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ऑप्शन ए ही करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य उल्लेखित हैं? फटाफट आप, आप लोग बताएं कि भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य उल्लेखित हैं। तो भारतीय संविधान में जो मौलिक कर्तव्य उल्लेखित हैं वो हैं 11। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का भाग 4 निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। इसकी स्क्रीनशॉट आप लोग जरूर लिया करें, अगर नोट करना है तो आप लोग नोट जरूर किया करें। भाग 4 किससे संबंधित है? तो भाग 4 जो संबंधित है वो संबंधित है राज्य के नीति निर्देशक तत्व से, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो वेदों की ओर लौटो का नारा जो दिए थे वो दिए थे Dayanand Saraswati ji. Option B correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, टोडरमल किस मुगल शासक के प्रसिद्ध राजस्व मंत्री थे? ये थे अकबर के। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का right answer. Most important question है फ्रेंड्स, मैं आपको जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया करूँ तो आप लोग उनको नोट जरूर किया करें, ठीक है। यही क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतनी आपकी तैयारी इंप्रूव होगी। काफ़ी सारे लोग प्रैक्टिस सेट की बुक पूछ रहे थे, मैं आपको बता दूं अगर आपको प्रैक्टिस सेट की बुक लेनी है तो चक्षु प्रकाशन की ले सकते हैं। One of the best book है, मैंने उसे खुद ही देखा है। उसकी एक खासियत है कि उसका हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन दिया गया है। एक क्वेश्चन में आपके चार से पाँच क्वेश्चन तैयार होंगे, ठीक है। तो आप लोग ले सकते हैं। अगर आपको वो बुक लेनी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक है, आप लोग ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। यहीं तो आपको अपने नज़दीकी बुक स्टोर से भी प्राप्त कर सकते हैं। बहुत ही सस्ती बुक है, वन फोर्टी नाइन रुपीज़ की है, ठीक है। तो ले सकते हैं। पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको उसमें देखने को मिलेंगे, साथ ही उसमें चार प्रीवियस पेपर्स भी लगाए गए हैं। तीन हज़ार प्लस उसमें क्वेश्चंस हैं। अगर आप इसे तीन हज़ार प्लस ही जीके के क्वेश्चन तैयार कर लेंगे ना, कोई भी नहीं रोक सकता एग्जाम निकालने से, ठीक है। तीन हज़ार क्वेश्चन बहुत होते हैं, ठीक है। अच्छे से अगर प्रैक्टिस उसे सॉल्व कर लेंगे तो बहुत है। One of the best book है, ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से किस स्थान पर गुरुत्वाकर्षण बल सबसे अधिक है? तो गुरुत्वाकर्षण बल जो सबसे अधिक है वो है आपके ध्रुव रेखा पर। मैं आपको बताया था ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे हैं, तो देख लीजिए लगातार मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहे हैं। तो ध्रुव रेखा पर जो है गुरुत्वाकर्षण बल सबसे अधिक होता है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से यंत्र का प्रयोग आर्द्रता को मापने के लिए किया जाता है? लगातार यार क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ही आ रहे हैं। पहला क्वेश्चन को छोड़ के या नहीं तो जितने भी क्वेश्चंस अभी हुए हैं सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। तो जो आर्द्रता को मापने के लिए यंत्र का प्रयोग होता है वो है आपका आर्द्रता मापी। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी मादा एनफिलीज मच्छर के कारण होती है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार, लगातार क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट आ रहे हैं। तो मादा एनफिलीज मच्छर के कारण होती है, वो होती है बीमारी मलेरिया। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, पौधे का कौन सा भाग केसर देता है? पौधे का वह कौन सा भाग है जो केसर देता है? तो वह भाग है आपका रंध्र, जिसे स्टिग्मा बोलते हैं, इसी से आपका केसर प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित में से कौन पौधे की जड़ों से उसकी पत्तियां जल तक पहुंचता है या पहुंचाता है?
तो वो है आपका दारू, पीने वाली नहीं है, जाइलम जिसे बोलते हैं। ऑप्शन ई करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश मात्रा नहीं है? सदिश मात्रा कौन सी नहीं है? तो इसमें से जो सदिश मात्रा नहीं है वो है आपकी गति। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, शुद्ध जल किस तापमान फ़ारेनहाइट में जम जाता है? जो शुद्ध जल होता है वो किस तापमान में जम जाता है? फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। अगर आप लोगों को ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। तो तापमान कितना? बत्तीस डिग्री में ही जल जम जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, किस ग्राफिक्स में डिजिटल फोटो तथा स्कैन की गई छवियों में B M P, P N G, J P G, T I F and G I F जैसे प्रसार या एक्सटेंशन के साथ आमतौर पर संग्रहित किया जाता है? फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर पर बताएं। बिट मैप के द्वारा। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ये है, इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करने की प्रक्रिया को कहते हैं। जो इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं अपचयन। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये रहा अगला क्वेश्चन, थोड़ा स्कैन करने में प्रॉब्लम हो गई है। निम्नलिखित में से कौन सी धातु अपने चिन्ह से दर्शाया गया है का सामान्यतः बल्ब का तंतु या फिलामेंट बनाने में उपयोग होता है? किसका प्रयोग होता है? तो डब्लू का प्रयोग होता है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। डब्लू धातु का प्रयोग होता है बल्ब बनाने में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से वृक्ष वर्ष में एक बार अपनी पत्तियां गिरा देता है? वो कौन से वृक्ष हैं? तो वो वृक्ष हैं आपके पर्णपाती वृक्ष। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। ये हर मौसम में अपना एक सॉरी पत्ते गिरा देते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नई अर्थव्यवस्था विकास नीति एन ई डी पी के अंतर्गत उन्नीस जनवरी दो हज़ार सत्रह को डॉट डॉट में उद्यमिता विकास योजना ए डी एस का शुभारंभ किया था। कहाँ किए थे? तो ये किया गया था मिजोरम में। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो फटाफट आप लोग बताएं डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो डायनामाइट का जो आविष्कार किए थे वो किए थे अल्फ्रेड नोबेल ने। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, रोवर्स कप निम्नलिखित में से खेल से संबंधित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टार लगा के स्क्रीनशॉट नोट जरूर कीजिएगा। रोवर्स कप, तो रोवर्स कप जो संबंधित है आपके फुटबॉल खेल से संबंधित है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, डांडिया लोक नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो ये संबंधित है गुजरात राज्य से। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का right answer. Most important question है आज क्या, तो या मतलब जितने भी आज के प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन है इनको तो आप लोग जरूर नोट कीजिएगा, बाकी आप लोग नोट करें या ना करें, मैं दिल से कह रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे, एग्जाम में आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे इसी में से, ठीक है। डांडिया गुजरात का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे तैराकी जीवन काल के क्षेत्र में 2016 के द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो वो थे आपके श्री एस प्रदीप कुमार जी, जिसे द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था तैराकी के क्षेत्र में। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, एस अगेंस्ट ऑड्स किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो ये है सानिया मिर्जा की। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, किस देश के साथ की गई साझेदारी की ढांचे के अंतर्गत विक्टोरिया विश्वविद्यालय भारत में राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय के गठन में सहयोग करेगा? फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप, आप लोग बताने का प्रयास करें। तो वो है आपका देश ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, भारत ने किस देश के साथ अपने सीमा मानचित्रों की अदला बदली की थी? तो वो देश है आपका बांग्लादेश। इसी देश के साथ भारत जो है मानचित्रों में अदला बदली की थी। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, स्वयं सहायता समूह एलपीजी में बचत व ऋण गतिविधियों से संबंधित निर्णय कौन लेता है? तो वो निर्णय लेते हैं समूह के सदस्य। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा महारत्नों की सूची में नहीं आता है? कौन सी वो फैक्ट्री कंपनी है जो महारत्नों की सूची में नहीं आता है? तो वो है आपका हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। यही जो है महारत्नों की सूची में नहीं आता है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, जैसे महारत्न कंपनियों की जो अंतर्गत आते हैं, जैसे कुछ कंपनियों के नाम बता दे रहा हूँ, जैसे नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन हो गया, oil and natural gas corporation हो गया, steel authority of India limited हो गया, भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड हो गया। तो ये सब क्या है, महारत्नों के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, ये सब नहीं आते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव की प्रणाली किस देश से ली गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश से ली गई है? तो ये आयरलैंड के संविधान से ली गई है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, अधिकार प्रच्छा शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होगा? तो अधिकार प्रच्छा शब्द का जो शाब्दिक अर्थ होगा वो होगा किस अधिकार से। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, ऐतिहासिक लखनऊ समझौते के निर्माता तथा व्याख्यानात्मक होने के लिए हिंदू मुस्लिम एकता के राजदूत की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? तो सम्मानित किया गया था मोहम्मद अली जिन्नाह को। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि कौन थे? तो राजा हर्षवर्धन के जो दरबारी कवि थे वो थे आपके बाण भट्ट। यही जो है हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, संगमरमर चट्टानों की किस श्रेणी में आता है? जो संगमरमर होता है वो चट्टानों की किस श्रेणी में आता है? तो ये आता है कायांतरित चट्टा चट्टानों की श्रेणी में आता है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, निम्नलिखित में से सूर्य तथा पृथ्वी के से विकिरित ऊष्मा के अवशोषण के लिए सबसे आवश्यक क्या है?
तो सबसे जो आवश्यक है अवशोषण के लिए वो है carbon dioxide. Option A correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, निम्नलिखित में से किसका शरीर सिर से पूंछ तक खंडित होता है? तो वो होता है वलियन जाति का सिर से पूंछ तक खंडित होता है। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में किसके मध्य सिनेप्स अंतराल स्थित होता है? सिनेप्स अंतराल स्थित होता है किसके मध्य में? तो ये होता है दो गुर्दे के मध्य में सिनेप्स अंतराल स्थित होता है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। एक मिनट एक मिनट, ये गलत हो जाएगा, दो गुर्दे नहीं होगा, दो तंत्रिका कोशिका होगी। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, दो तंत्रिका कोशिका के मध्य जो है सिनेप्स अंतराल स्थित होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, कौन से अंग पर अंगुली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती हैं जिन्हें दीर्घरोम अथवा रंसाकुर कहते हैं? तो वो है आपका छोटी आंत। इसी पर जो है अंगुली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती है। ठीक है, जिसे हम लोग दीर्घरोम तथा रंसांकुर कहते हैं। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश मात्रा नहीं है? तो सदिश मात्रा जो इसमें से नहीं है वो है आपका विद्युत धारा, ये जो है सदिश मात्रा नहीं है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन ये है, वाहनों को सुरक्षित मोड़ लेने के लिए आवश्यक केंद्रीय बल प्रदान करने हेतु किसी घुमावदार सड़क के बाहरी किनारे को आंतरिक किनारे से ऊपर करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं हम लोग ढालू सड़क। ठीक है, सड़क की back banking. Option A correct होगा इस क्वेश्चन का right answer. C plus plus ये एक क्या है? आप लोग बताएं ये एक क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम या औद्योगिक लैंग्वेज या एक सॉफ्टवेयर या इनमें से कोई नहीं? फटाफट आप लोग बताएं ये क्या है। सी प्लस प्लस। तो फ्रेंड्स ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है C plus plus. Option B correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये रहा अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है, समभारिक क्या होते हैं? ठीक है, समभारिक क्या होते हैं, क्या होते हैं फटाफट कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करें। तो समभारिक वो होते हैं ऐसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या भिन्न भिन्न हो लेकिन द्रव्यमान समान हो, वही होते हैं समभारिक। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये रहा अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? कौन सा युग्म गलत है आपको बताना है। हेमेटाइट लोहा, पिच ब्लेंड तांबा, मोनोजाइट थोरियम।
तो केवल इसमें जो गलत युग्म है वो है आपका पिच ब्लेंड तांबा वाला, ऑप्शन बी वाला, ठीक है ना, सेकंड इसमें दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष में अमल में लाया गया था? क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष में अमल में लाया गया था? तो ये ला गया, लाया गया था 2005 में। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, सातवें वेतन आयोग ने वार्षिक वेतन वृद्धि दर कितने परसेंट रखा था? बरकरार कितने परसेंट रखे थे? तो ये रखे थे तीन परसेंट। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, मलेरिया फैलाने वाले रोगाणुओं की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है काफ़ी आपके एग्जाम के लिए। मलेरिया फैलाने वाले रोगाणु की खोज किसने की थी? तो ये किए थे चार्ल्स लुई अल्फोंस लेवरन ने। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। मिलान कर सकते हैं आप लोग, ऑप्शन देख सकते हैं, क्वेश्चन देख सकते हैं। तो बिल्कुल सिंपल सा है, F one Australia grand prix 2017 ये जीते थे, और ये वाला ये जीते थे, और ये वाला ये जीते थे। बिल्कुल सीरियल वाइज है, ऑप्शन डी में जो आपको दिख रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? इसमें से कौन सा युग्म गलत है आपको बताना है। अमजद अली खान ये तबला से संबंधित नहीं रखते हैं, तो यही आपका युग्म गलत है। बाकी जो है जैसे उस्ताद बिस्मिल्लाह खान ये शहनाई से हैं, हेमा मालिनी भरतनाट्यम से हैं, शंभू महाराज कथक से हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2016 के साहित्य के नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? तो सम्मानित किया गया था बॉब डिलन जी को। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला question, the Gita for children नामक पुस्तक की लेखिका कौन है? तो इसके लेखक हैं, लेखिका हैं Rupa Pai ji. Option D correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, 2017 में भारत ने किस देश के साथ अपने राजनयिक गठबंधन के 25वें साल का जश्न मनाया था? किस देश के साथ? तो वो देश है आपका इसराइल, जिसके साथ भारत अपने राजनयिक गठबंधन के 25वें साल का जश्न मनाया था। इसराइल देश सबसे खतरनाक देश है, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये रहा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, किस एशियाई देश ने वर्ष 2016 में डुच पुल विश्व का सबसे ऊंचा सड़क पुल का उपयोग के लिए खोला है? वो देश है आपका चीन। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे Top 50 questions जीके के।
इसमें से कम से कम आज 25 क्वेश्चंस अति महत्वपूर्ण थे जो कि हर एग्जाम में रिपीट हुआ करते हैं। तो इन क्वेश्चंस को आप लोग नोट कर लीजिएगा। अगर आप लोग वीडियो को देखते देखते नहीं किए थे तो आप लोग पीडीएफ में कर लीजिएगा। पीडीएफ को मैं पीडीएफ में जो है आंसर प्रोवाइड नहीं करता हूँ, इसलिए नहीं करता हूँ क्योंकि मैं आपको बताया भी हूँ, बट कर दूंगा अगर आप लोग ज़्यादा करेंगे, कमेंट करेंगे तो कर दूंगा, इसलिए नहीं करता हूँ। जब आप लोग वीडियो देखा करें तो एक से दो घंटे के अंदर आप लोग कर लिया करें, नोट कर लिया करें क्वेश्चन, तो आप लोग बाद में भूलेंगे नहीं। रिवीजन करना है तो आपको बाद में देख लीजिएगा नोट में, तो बाद में पीडीएफ आप लोग नहीं देख पाएंगे, ठीक है ना। इतनी पीडीएफ्स मैं आप लोगों के लिए डाल दूंगा तो बाद में समय ही नहीं मिलेगा। नोट्स में अगर आप लोग नोट करते चलेंगे क्वेश्चन तो बाद में आप लोग देख सकते हैं, तो यही फ़ायदा है। तुरंत वीडियो देखिए, उसके बाद आप लोग नोट करते हुए चलिए, यही एक रास्ता है। तो कम से कम 25 क्वेश्चंस अति महत्वपूर्ण थे। तो और भी प्रैक्टिस सेट की वीडियोस देखना है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। अगर आपके मन में कुछ बीएड से रिलेटेड डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको इस चैनल के माध्यम से कुछ मदद मिल रही हो, वीडियो अच्छा लग रहा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को जुड़ जाएं। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन रखें ऑल पे, ताकि जो भी यूपी बीएड की अपडेट है वो अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिल सके। और मैं आपको बता दूं, जो भी यूपी बीएड की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन रखें, वो अपडेट आपसे मिस ना हो। Thank you.